नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का The Classmate Guru में स्वागत है। मैं यश कुमार आप लोगों को नूतन वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और हमारे The Classmate Guru परिवार की तरफ भी तरफ से भी आप लोगों को नूतन वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। 2024 में आप अच्छे से अच्छे पद पर आसीन हो और अच्छी से अच्छी सफलता हासिल करें। धन्यवाद। आइए हम आप लोगों को आगे आज का महत्वपूर्ण notification आया है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा, उसी के संदर्भ में हम लोग देख लेते हैं क्या notification है। यह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, यह विज्ञापन संख्या है ए वन आब्लिक ई वन आब्लिक दो हज़ार चौबीस। यह 2024 आज एक जनवरी है, यह पहली notification है। और आइए हम लोग आगे देख लेते हैं। आइए हम लोग इसके बारे में देख लेते हैं। अभी डिटेल वैकेंसी नहीं आई है क्योंकि अभी मैं जस्ट आप लोगों को बतला चुका हूँ। यह विज्ञापन संख्या है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा। इसे सम्मिलित राज्य आब्लिक प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस 2024, यह संक्षिप्त विज्ञापन है। यह न्यूज़पेपर के द्वारा पहले जारी होता है, फिर डिटेल में के साइट पर जो यह साइट है इसका, इस पर आपको डिटेल में इस वैकेंसी के बारे में सूचना मिलेगी। और विज्ञापन संख्या जो जारी हुआ है वह आज ही का दिन है और यह फार्म जो भरा जाएगा वह आज ही से फार्म भरना भी चालू हो जाएगा, क्योंकि अभी एक्टिव नहीं हुआ है, तो इसलिए आप लोग अपनी नज़र गड़ाए रखिए। साथ ही आप लोग 2024 को भी इंजॉय कीजिए। और यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, सबसे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना मैं बतला दूं आप लोगों को, जो लोग ओटीआर नहीं कराए हैं प्लीज़ वह जाकर जल्दी से जल्दी अपना ओटीआर करा लें लोक सेवा आयोग के साइट पर। और ओटीआर कराने के बाद आ, आगे की आपकी प्रक्रिया चालू होगी। और वहीं हम लोग पाठ्यक्रम और विषय के बारे में देख लें तो इसमें सारी चीज़ें जो डिटेल में फार्म आएगा उसमें दिया जाएगा। और रिक्तियों की बात की जाए तो रिक्तियों में कई तरह की अनुमान जताई जा रही थी कि बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, लेकिन रिक्तियां जो अभी अधियाचन मिला है उसके आधार पर 220 पद आए हुए हैं। और यह पद जैसे हमेशा लोक सेवा आयोग या कोई भी आयोग या परीक्षा निकालता है तो उसमें लिखा जाता है कि आवश्यकता अनुसार बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है, लेकिन घटता नहीं है, मैक्सिमम टाइम बढ़ता ही है। तो इसलिए आप लोग सकारात्मक होइए, इसमें अभी और पद बढ़ने की उम्मीद है। और शैक्षिक अर्हता की बात की जाए तो इसमें शैक्षिक अर्हता जो है मिनिमम जो है वह आपका ग्रेजुएशन है।
ग्रेजुएशन है या आप लोग ध्यान दीजिएगा। ग्रेजुएशन के बाद आपका जो भी इसेंशियल यानी कि स्नातक आप हो गए हैं और और यहाँ पर देखिए एक जनवरी 2024 को आपकी न्यूनतम आयु जो है वह 21 वर्ष हो गई है, तो आप इस फार्म के भरने योग्य हैं। वहीं मैक्सिमम अधिकतम आयु की बात की जाए तो 40 वर्ष, और यह यह उत्तर प्रदेश के बाहर के लिए, बाहर के लोग भी भर सकते हैं इस फार्म को। अगर वहीं डेट वाइज बात की जाए तो इसमें जो जन्मदिन है वह आप जन्मदिन देखें तो यह आपका 2 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी जो आपका मैक्सिमम लिया गया है, जबकि 1 जुलाई 2003 के बाद ना हो, यानी 1 जुलाई 2003 के बाद जिनका जन्मदिन होगा वह अट्ठारह इक्कीस वर्ष से उनकी आयु कम होगी। आ, वहीं अगर दिव्यांग जन की बात की जाए तो इनके लिए अधिकतम आयु की जो सीमा दी गई है वह आपका 55 वर्ष दी गई है। और वहीं अगर जन्मदिन की बात की जाए तो उनके लिए भी 2 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर है, 2 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से पूर्व न हो और 1 जुलाई 2003 के बाद न हो। यही अगर ऑनलाइन फार्म की बात की जाए तो एक एक दो हज़ार चौदह से यह फार्म चालू है और आपका प्रारंभ हो जाएगा और अंतिम तारीख जो शुल्क जमा करने का है वह आपका उनतीस जनवरी है। वहीं ऑनलाइन आवेदन जमा करने की जो सबमिट करने की जो तारीख है वह आपका 2 फरवरी 2024 है। वहीं सबमिट में कोई सुधार संशोधन आप करेक्शन करना चाह रहे हैं तो वह 9 फरवरी उसका डेट है। अगर वहीं हम लोग फार्म का शुल्क की बात की जाए तो जनरल ओबीसी आब्लिक ईडब्ल्यूएस, जो ईडब्ल्यूएस हैं, ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जो है उनके लिए 125 रुपया है। वहीं एससी और एसटी की बात की जाए तो उनके लिए पैंसठ रुपया है, जबकि पीएच कैंडिडेट यानी जो दिव्यांगजन है उनके लिए मात्र पच्चीस रुपया है। तो आप लोग यथाशीघ्र जाइए और इस फार्म को आज से अगर जिनका ओटीआर नहीं हुआ है वो अपना ओटीआर कर कर लें, और जो जो ओटीआर पहले के कर चुके हैं वह यथाशीघ्र अपना फार्म भर दें। और जिला और अन्य परीक्षा केंद्रों का जो आरक्षण का है वह निर्धारित जिन जिनको जो जो निर्धारण किया गया है उसके हिसाब से आयु में और रिजर्वेशन में छूट दी जाएगी। और इसका डिटेल आप विज्ञप्ति आप इसके साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इसके संदर्भ में ज़्यादा आप लोगों को चाहिए तो आप लोग सूचना चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए और हम लोग इस पर डिटेल में वीडियो बनाएंगे।
आइए हम लोग THE CLASSMATE GURU के बारे में बात कर लेते हैं। आप लोग गूगल प्ले स्टोर में जाइए और THE CLASSMATE GURU वहाँ टाइप कीजिए और one-day exam की सारी जितनी भी one-day exam होता है, चाहे आपका UPSSSC के द्वारा कराया जाता हो और आपका SSC के द्वारा भी कराया जाता हो, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा, सारी वैकेंसियों को हम लोग ऑनलाइन मोड में इस प्लेटफार्म से आप लोगों को कराते हैं। साथ ही मेरे यूट्यूब चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।